पलीग लोमरी की बड़ी आँखें और बड़े आकार के कान इस प्रजाती क्यूट में इस फैक्टर को बढ़ा सकते हैं लेकिन उनका वास्तवे को देश कहीं अधिक व्यभारिक है अफ्री की साहिल का एक निवाला लोमरी अपने शरीर के ताप्मान को नियंत्रित करने में मदद करने के लिए अपने अतिरिक बड़े कानों पर मिर्भर करती है क्यूंकि यह रेगिस्तानी आवास के माधिम से मेरेगेट करती है और रेट के नीचे छिपे शिकार को सुनने के लिए उन्हें काम पर भी रखती है जब सूरज ढल जाता है तो लोमरी की आखी शिकार का पता लगाने के लिए अपने कानों के साथ मिलकर काम करती है जो प्रकाश की सबसे छोटी बंदूओं को पकरने में सक्षम होती है और संभावित भूजन के स्थान को प्रकट करती है